हाय फ्रेंड्स, आपका अपने इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे ब्लूम का वर्गीकरण के बारे में पढ़ेंगे। और जो ब्लूम ने अपना वर्गीकरण जो किया है वो शिक्षण एवं निर्देशात्मक उद्देश्यों के आधार पर वर्गीकरण किया है। इन्होंने पहले उसको 3 पार्ट में बांटा, then उसके बाद उनको और भी पार्टों में डिवाइड किया, अलग अलग किया। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। और ये सिर्फ UGC net के लिए नहीं है, NVS के लिए भी है, KVS के लिए है, CTET के लिए, और साथ ही साथ में जो लोग b.ed कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी है, क्योंकि वो भी अपने सब्जेक्ट में ब्लूम का वर्गीकरण पढ़ते हैं, उनके सब्जेक्ट में ब्लूम का वर्गीकरण है। तो चलिए फिर इसको समझते हैं, देखते हैं वीडियो। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि ब्लूम ने जो वर्गीकरण किया था वो शिक्षण एवं निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया था। ठीक है, यहाँ पे हम ये देखते हैं कि ब्लूम ने शिक्षण या निर्देशात्मक या उसे आप अनुदेशात्मक कह सकते हैं, ठीक है ना, इन उद्देश्यों को 3 श्रेणियों में विभाजित किया था, जो मैंने आपको बताया है कि 3 भागों में इन्होंने इसको बांटा था। जनरली क्या होता है कि इनको जो है आंग्ल भाषा के 3H भी कहा जाता है। तो कभी कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि 3H के अंतर्गत कौन कौन आता है या क्या क्या आता है। ठीक है, ये आपसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि 3H से आप क्या समझते हैं, और ऑप्शन में जैसे भावात्मक और ज्ञानात्मक, मनोसंचालित, भावात्मक, विवेकात्मक, बुद्धिमात्मक, भावात्मक, संज्ञानात्मक, इस तरह के बना के ऑप्शन नीचे दे दिए जाते हैं। ठीक है, और कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि जो ब्लूम का शिक्षण या अनुदेशात्मक उद्देश्य है उसको कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो उसको 3 भागों में विभाजित किया गया है। ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट, ये 2 क्वेश्चन आपके स्टार्टिंग में बनते हैं। तो जो 3H जिसको कहा जाता है या शिक्षण अनुदेशात्मक जो उद्देश्य है उनको 3 भागों में विभाजित किया है, तो वो भाग कौन कौन से हैं, तो देखिए वो श्रेणियाँ कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहला हो जाता है ज्ञानात्मक यानी हेड, फिर भावात्मक यानी हार्ट, और फिर हैंड यानी मनोसंचालित। इसीलिए इसको 3H कहा गया है। 3H क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें तीनों में सबसे पहले ज्ञानात्मक यानी कि ज्ञान, ज्ञान जो माइंड से, बुद्धि जो होता है कहाँ से आता है, हेड से, माइंड से आता है, तो हेड में पहला वर्ड H है। फिर भावात्मक, भाव हमारे दिल से पैदा होते हैं तो दिल यानी हार्ट हो गया, फर्स्ट वर्ड H है। और फिर मनोसंचालित, कोई भी काम यदि हम करते हैं तो किससे करते हैं, हैंड से करते हैं, तो इसमें भी H हो गया, इसलिए इसको 3H भी कहा जाता है। ओके, चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं आगे, वेरी इंपॉर्टेंट है, ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोसंचालित, 3 इनकी श्रेणियाँ हो गई।
शिक्षण एवं निर्देशात्मक उद्देश्यों का इन्होंने अब वर्गीकरण किस आधार पर किया, फिर उनको किस आधार पर बांटा, ये क्या कहलाते हैं, क्यों इन्होंने वर्गीकरण किया, मेन इंपॉर्टेंट ये है। तो सबसे पहले हम ज्ञानात्मक यानी कि ज्ञान क्षेत्र को देखते हैं, भावात्मक को भावात्मक ज्ञान क्षेत्र और मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र, यानी आप इसको ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र कह सकते हैं, भावात्मक ज्ञान क्षेत्र कह सकते हैं और साथ में मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र भी कह सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे अब देखते हैं ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र क्या कहलाता है, कॉग्निटिव डोमेन क्या कहलाता है, जो वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए बनता है और इससे क्वेश्चन 100% पूछा जाता है ज्ञानात्मक क्षेत्र से आपके। तो देखिए ज्ञानात्मक यानी ज्ञान का मतलब मैंने पहले आपको बताया है, बुद्धि से होता है, यानी कि जो बौद्धिक क्षमता होती है उससे होता है, ठीक है। जो हमारी बौद्धिक क्षमता वो कितनी होती है, ठीक है, इसके विकास से संबंधित होता है। और इस ज्ञान क्षेत्र को 6 स्तरों में विभाजित किया गया है। ये जो स्तर हैं ये वाले, ये वेरी इंपॉर्टेंट बनते हैं। मैंने पहले कहा कि जो ज्ञानात्मक क्षेत्र है वो वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए है, क्योंकि ज्ञानात्मक क्षेत्र के जो स्तर दिए गए हैं, 6 स्तर दिए गए हैं, उनमें से इनके क्रम के हिसाब से, क्रम के अकॉर्डिंग पूछा जाता है कि तीसरे नंबर में कौन सा आता है या चौथे नंबर में क्या आता है, इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। यदि आपने इसके पहले पेपर दिया होगा तो आपने देखा होगा कि 6 स्तरों में से दूसरे नंबर पे क्या आता है या उपयोग जो है वो किस स्तर पे आता है, ठीक है ना। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट आपका बनता है। तो जहाँ पे बौद्धिक क्षमता के विकास की बात होती है, जहाँ पे ज्ञान की बात होती है, वो ज्ञानात्मक ज्ञान क्षेत्र कहलाता है। यहाँ पे इसको 6 स्तर पर जब डिवाइड किया गया, बांटा गया, तो पहला स्तर इसको ज्ञान दिया गया, क्योंकि ज्ञानात्मक क्षेत्र है तो इसको आपको याद रखना है, ज्ञान से, नॉलेज से याद रखना है, ठीक है ना। ज्ञान, पहला स्तर का नाम ज्ञान दिया गया और यह मूल रूप से जानकारी या सामग्री को याद रखने से संबंधित होता है। यानी किसी भी सामग्री को आप या किसी भी जानकारी को, किसी भी नॉलेज को, जैसे ज्ञान यानी नॉलेज, तो किसी भी नॉलेज को, किसी भी जानकारी को याद रखना ही ज्ञान कहलाता है। लेकिन उन्होंने जो दूसरा स्तर है उन्होंने उसको बोध का नाम दिया है, ठीक है ना। इन्होंने बोध का नाम क्यों दिया? तो इन्होंने इसको कॉम्प्रिहेंशन यानी बोध का नाम दिया, ठीक है ना, यानी समझ। बोध का मतलब क्या होता है? समझ। इसको आप समझ से समझिएगा, बोध को आप समझ लीजिए। तो इसको बोध को हम दूसरी क्या चीज़ कहते हैं? समझ कहते हैं। तो ये जो स्तर होता है सामग्री का अर्थ समझने की क्षमता से संबंधित है। देखिए ये समझना, मैंने पहले कहा ना, बोध का मतलब समझ होता है, तो पहले में सामग्री को सिर्फ याद रखने से संबंधित होता है, ज्ञान का मतलब याद रखना, और दूसरे वाले में बोध का मतलब समझ होता है, तो सामग्री को समझने की क्षमता से संबंधित होता है। यानी पहले में ज्ञान सामग्री को याद रखने की क्षमता से संबंधित है और दूसरे वाले में सामग्री के अर्थ समझने की क्षमता से संबंधित है। तो बोध का मतलब समझ हो गया।
यहाँ पे अब उपयोग देख लेते हैं तीसरा, ठीक है ना, एप्लीकेशन। यहाँ पे एप्लीकेशन यानी उपयोग, यह अमूर्त या भावात्मक ज्ञान जो एब्स्ट्रैक्ट टाइप के नॉलेज जो होते हैं या मूर्त या व्यवहारिक रूप में लाए जाने से संबंधित होता है। यानी कि यहाँ पे आप इस तरह से इसको कह सकते हैं, यानी कि यहाँ पे थोड़ा सा यदि हम मैथ में लेते हैं, हम कहते हैं कि एक त्रिज्या है और उसका जो परिधि या व्यास है जो भी है वो निकालना है, ठीक है। लेकिन हम तब तक उसको नहीं, ये अभी अमूर्त है, ठीक है ना, क्योंकि जब तक हम ये नहीं जानेंगे कि त्रिज्या होती कैसी है, उसकी परिधि कहाँ पे है, कैसी होती है, व्यास कैसे होता है, हम उसको नहीं निकाल सकते। तो जब हम अमूर्त ज्ञान से अमूर्त ज्ञान को मूर्त या व्यवहारिक जीवन में, ठीक है ना, समझने लगते हैं, जानने लगते हैं, उसको व्यवहारिक जीवन में लाते हैं, उसको उपयोग कहते हैं। यानी कि पहले हम एक त्रिज्या बनाते हैं या त्रिज्या जैसा कोई एक सर्कल ले लेते हैं, तो उसे हम क्या बोल देते हैं कि ये सर्कल जो है ये वृत्त है। अब इस वृत्त में आपको क्या करना है, त्रिज्या और परिधि को ढूंढना है, पहचानना है। तो हमने एक क्या बनाया, एक सर्कल बनाया, सर्कल में हमने बताया कि त्रिज्या हो गई, ठीक है ना। तो इस तरह से जब हम किसी चीज़ को उपयोग में लाते हैं तो वो उपयोग कहला जाता है, ठीक है। तो अमूर्त से उसको मूर्त या व्यवहारिक जीवन में लाना, I think इतना क्लियर हो गया। फिर विश्लेषण यानी एनालिसिस वेरी इंपॉर्टेंट होता है ये, क्योंकि जो प्राप्त सूचना को संघटकों में इस प्रकार से विभाजित करना ताकि उसके अर्थ को उचित ढंग से समझा जा सके। हम विश्लेषण का मतलब ही होता है कि कोई हमें एक डाटा दे दिया जाता है या कोई हमें इंफॉर्मेशन दे दी जाती है, फिर उसका हमें विस्तार रूप बताना होता है, ठीक है ना। तो कोई जो हमें सूचना मिलती है तो उसको विभाजित करना, अलग करना और फिर उसको अर्थ के साथ में अच्छे अच्छे से उसको विस्तार से विश्लेषण करना, विस्तार से बताना, उसको समझाना विश्लेषण कहलाता है, ठीक है ना। यानी उसको उसके अर्थ को उचित ढंग से समझाना। संश्लेषण, अब संश्लेषण में क्या होता है कि जो मूल घटक होते हैं उनको समावेशित, कंबाइन करने के बारे में है। देखिए अभी हमने ये देखा कि विश्लेषण में क्या होता है कि जो सूचना के घटक होते हैं उनको हम क्या करते हैं, विभाजित करते हैं, उनको हम अलग करते हैं। लेकिन संश्लेषण में हम क्या करते हैं कि जो घटक होते हैं उनको समावेशित करते हैं, यानी उनको कंबाइन करते हैं, यानी उनको जोड़ते हैं हम, ठीक है, ताकि एक समग्र सोच विकसित हो सके। और इस स्तर को विश्लेषण स्तर का विलोम भी माना जाता है। देखिए अभी मैंने कहा ना एंटोनियम्स माना जाता है किसका, विश्लेषण का, ठीक है। एक बार फिर से इसको देखते समझते हैं। विश्लेषण में जो हमें सूचना दी जाती है उसके घटक को हम विभाजित करते हैं और फिर अर्थ के साथ में उसको समझाते हैं, विश्लेषण करते हैं। और संश्लेषण में क्या होता है कि जो घटक होते हैं, जो सूचनाएं होती हैं, जो घटक होते हैं उनको हम समावेशित करते हैं, यानी कंबाइन करते हैं, इकट्ठा करते हैं। और जो सोच होती है ताकि समग्र सोच, एक साथ सभी सोच विकसित हो, एक साथ हम उस चीज़ को समझा सकें। तो जनरली जो संश्लेषण विश्लेषण जो होता है वो संश्लेषण का क्या होता है, अपोजिट होता है, ठीक है ना, जस्ट उल्टा होता है। ओके, चलिए मूल्यांकन 6 नंबर पे है। तो देखिए विशेष प्रयोजनों में प्रयुक्त तरीके और सामग्री के मूल्यांकन के बारे में निर्णय करता है। कोई भी एक चीज़ दे दी जाती है और उसमें उसका मूल्यांकन करना पड़ता है कि इसका मूल्यांकन करिए कि ये कैसी है, क्या है, गुण दोष सब कुछ उसके बारे में बताने पड़ते हैं। तो ये ज्ञानात्मक क्षेत्र था जो वेरी इंपॉर्टेंट आपका है और इससे आपके बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में ज्ञानात्मक क्षेत्र से पूछे जाते हैं, क्योंकि इसको 6 भागों में विभाजित, 6 स्तरों में विभाजित किया गया और 6 स्तर आपके वेरी इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट ले लेते हैं भावात्मक ज्ञान क्षेत्र। भावात्मक ज्ञान क्षेत्र, अफेक्टिव डोमेन। देखिए अभी हमने जो ज्ञान क्षेत्र पढ़ा उसमें हमने एक बुद्धि से संबंधित चीज़ें हमने पढ़ी, माइंड का उसमें हमने यूज किया, ठीक है ना। और ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत मनोदृष्टि, मनोभाव, जो एटीट्यूड होता है, प्रेरणा, शिक्षण प्रक्रिया, छात्रों की सहभागिता, ये सब हम सीखते हैं ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत। किसके? इस ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत, भावात्मक ज्ञान क्षेत्र में, क्योंकि ये जो भाव होते हैं वो हमारे दिल से उत्पन्न होते हैं। जब दिल की चीज़ें आती हैं, हमारी आत्मा की चीज़ें आ जाती हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ हो जाती है, क्योंकि हम मनोदृष्टि मन के भाव से देखने लगते हैं, मनोभाव मन के भाव से सुनने लगते हैं, हमें बहुत प्रेरणा मिलती है। प्रेरणा हमें कहाँ मिलती है? किसी को देख के हमारे दिल कहता है कि नहीं, मुझे इससे कुछ सीखना है, तो वो एक प्रेरणा हो जाती है। तो ये सभी चीज़ें हम किस में सीखते हैं कि भावात्मक ज्ञान क्षेत्र में सीखते हैं। भावात्मक का मतलब ही आपका होता है, भावात्मक का मतलब होता है मनोवृष्ट, मन से, मन के भाव, मन के दृष्टि से देखना, मन के भाव से देखना, प्रेरणा किसी से लेना, ठीक है ना। और साथ साथ में सीखना, यानी स्टूडेंट पार्टिसिपेशन जो होता है वो भी इम्पोर्टेंट होता है। तो उसका महत्व जानना और जीवन में अनुशासन जैसे मूल्यों को समावेशित किया जाता है। इसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती हैं ये देख लेते हैं थोड़ा सा। तो इसमें देखिए इसको 5 भागों में यहाँ पे डिवाइड किया गया है, 5 स्तरों में रखा गया है। पहले आग्रहण किया गया है, रिसीविंग किया गया है, सुनने की इच्छा इसमें पहले होती है, फिर प्रतिक्रिया होती है, रिस्पॉन्डिंग होता है, सहभागिता की इच्छा। पहले आप सुनते हैं फिर आप उसका कुछ रिप्लाई करना चाहते हैं, रिस्पॉन्डिंग यानी प्रतिक्रिया याद कर लीजिए, रिस्पॉन्डिंग कुछ आप रिस्पॉन्स देना चाहते हैं, कुछ आप क्वेश्चन करना चाह रहे हैं, कुछ पूछना चाह रहे हैं। फिर आकलन होता है, ठीक है ना, वैल्यूइंग यानी जो हम सीख रहे हैं उसका क्या महत्व है, हमने जो सीखा है उसका क्या महत्व है, हम क्यों सीख रहे हैं, हम आपको पढ़ा रहे हैं तो क्यों पढ़ा रहे हैं, क्या पढ़ाने का हमारा महत्व है। फिर संयोजित करना, ऑर्गेनाइजिंग करना और फिर निरूपण करना, कैरेक्टराइजेशन यहाँ पे करना। इसमें 5 स्तर रखे गए हैं, आग्रहण, प्रतिक्रिया, आग्रहण, सुनने की इच्छा, प्रतिक्रिया। क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है कि सुनने की जो इच्छा है जो कि किससे संबंधित है, किस भाव के अंतर्गत आता है, तो ये भावात्मक भाव के, भावात्मक ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत आता है। और सुनने की इच्छा का जो मतलब होता है वो होता है आग्रहण करना, सहभागिता की इच्छा, प्रतिक्रिया करना, जो हम सीख रहे हैं उसका क्या महत्व है, आकलन, ठीक है ना।
संयोजित करना और निरूपण करना सबसे वेरी इंपॉर्टेंट आपका ज्ञान क्षेत्र होता है। फिर मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र है। मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र क्या होता है, क्योंकि अब ये भी मन से हो तो हमको मनोगत्यात्मक, मनोप्रेरक और क्रियात्मक ज्ञान क्षेत्र भी हम कह सकते हैं। और यह मुख्य रूप से तकनीकी कौशल के अधिग्रहण से संबंधित होता है। और मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र के अंतर्गत अनुदेशात्मक उद्देश्यों को निम्न 5 स्तरों में वर्णित किया गया है। तो याद रखिएगा, सिर्फ ज्ञानात्मक क्षेत्र को 6 स्तरों में विभाजित किया गया है। उसके बाद जितने भी इसके ज्ञान के क्षेत्र, चाहे भावात्मक हो चाहे मनोसंचालित हो, उनको 5 स्तरों में रखा गया है, ठीक है ना। इसीलिए 6 स्तर वाला वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रतिरूपता, इसमें किसी कुशल व्यक्ति या शिक्षार्थी या कौशल को यथारूप में अपनाने का प्रयास किया जाता है। जो व्यक्ति जैसा है, कुशल है, अच्छा है, पढ़ने में अच्छा है, चाहे शिक्षार्थी हो या कोई व्यक्ति हो, तो उसके कौशल को उसी रूप में अपनाया जाए जिस रूप में है, प्रतिरूपता, ठीक है ना, इमिटेशन, यानी उसको उसी रूप में अपनाना। कार्य साधन या हस्त कौशल, तो एक शिक्षार्थी मशीनरी, उपकरण आदि के साथ प्रयोग करने का प्रयत्न करता है। जो एक शिक्षार्थी होता है, जो स्टूडेंट है, छात्र है, वो मशीन का प्रैक्टिकल वगैरह में इन्हीं चीज़ों का तो प्रयोग करता है वो, ताकि उसका आत्मविश्वास बढ़े। तो कार्य साधक एवं हस्त कौशल, तो ये क्या हो जाता है, कार्य साधक या हस्त कौशल हो जाता है, ठीक है ना। आप उसे कार्य साधक भी कह सकते हैं, हस्त कौशल भी कह सकते हैं। परिशुद्धता, अक्सर कहा जाता है कि करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान, यानी एक कार्य को बार बार करने से उसमें सुधार एवं शुद्धता आती है, तो उसमें परिशुद्धता भी होता है। जब आप किसी काम को आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो एक बार दो बार आपसे समझ में नहीं आएगा या बनेगा भी नहीं, लेकिन जब आप बार बार उस काम को करेंगे तो वो चीज़ में आप बिल्कुल अभ्यस्त हो जाएंगे, पारंगत हो जाएंगे और उससे प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी और उसको आप करने लगेंगे। फिर स्पष्ट अभिव्यक्ति, तो यह भी सतत अभ्यास पर निर्भर करता है, ठीक है ना, कि जैसे जैसे आप अभ्यास करेंगे स्पष्ट अभिव्यक्ति आती जाएगी। आप बोलने में पहले हिचकिचाएंगे, अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, क्लास में ही ले लीजिए, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं, लेकिन धीरे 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 जैसे समय व्यतीत होता जाता है और वो बिल्कुल मैच्योर हो जाते हैं और मैडम को, टीचर को अपने जानने समझने लगते हैं, तो स्पष्ट अभिव्यक्ति भी वो कर पाते हैं, अच्छे से बोल पाते हैं। और दूसरा जो हमारा नेक्स्ट है, लास्ट है, वो प्रकृतिकरण। ये कौशल को आत्मसात किया जाता है, शिक्षार्थी के अनुरूप बनाना, संशोधन करना, मॉडिफाई करना, नई तकनीकों को नियमित करना, डिजाइन करना आदि गुणों को सिखाता है प्रकृतिकरण, यानी प्रकृति के साथ में, समय के साथ में अपने आप को बदलना। तो ये हुआ मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र, प्रतिरूपता, कार्य साधन या हस्तकौशल, परिशुद्धता, स्पष्ट अभिव्यक्ति और प्रकृतिकरण। यहाँ पे 2001 में जो एंडरसन और यहाँ पे करतबूल जो है, उन्होंने ब्लूम वर्गीकरण में कुछ संशोधन किए थे और जिनके अनुसार ज्ञान के सोचने का परिणाम माना गया है और उन्होंने समझ के स्थान पर बोध शब्द और संश्लेषण के स्थान पर सृजनात्मकता शब्द का भी प्रयोग पर अधिक बल दिया है। तो कभी कभी क्या होता है कि जो हम ऊपर जो पढ़ के आते हैं ज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक के बाद यहाँ पे जो हम बोध पढ़ते हैं तो वहाँ पे बोध की जगह सृजनात्मकता शब्द का भी यूज होता है, सृजन करना यानी समझ जिसको हम बोलते हैं, ठीक है ना। तो समझ के स्थान पर समझ के स्थान पर बोध शब्द का यूज किया गया। जैसे मैंने कहा भी है आपको कि बोध का मतलब ही समझ होता है, और संश्लेषण के स्थान पर बल्कि सृजनात्मकता का यूज किया गया। ये आपके लिए थोड़ा सा नया हो सकता है, लेकिन साथ से ही है, संश्लेषण की जगह सृजनात्मकता शब्द का प्रयोग किया गया, लेकिन बोध का मतलब समझ ही होता है, तो कहीं कहीं पे बोध की जगह समझ का भी यूज किया गया है। और एंडरसन और जो करतबूल हैं उनके अनुसार ज्ञान के चार आयाम हैं। उनके अनुसार अगर देखा जाए तथ्यात्मक ज्ञान होता है, वैचारिक ज्ञान होता है, प्रक्रियात्मक ज्ञान होता है और मेट कॉग्निटिव ज्ञान होता है। यानी हमको हम ज्ञान का ज्ञान भी कहते हैं, अर्थात ज्ञान की प्राप्ति कैसे की जाए का ज्ञान। तो यहाँ पे जो वेरी इंपॉर्टेंट है वो आपका है ब्लूम का वर्गीकरण। ब्लूम के वर्गीकरण में सबसे पहले उन्होंने शिक्षण एवं निर्देशात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया, तीन भागों में विभाजित किया, ज्ञानात्मक ज्ञान का क्षेत्र, भावात्मक ज्ञान का क्षेत्र और मनोसंचालित ज्ञान का क्षेत्र। फिर इन तीनों को उन्होंने अलग अलग भागों में विभाजित किया, जिसमें वेरी इंपॉर्टेंट है आपका ज्ञानात्मक ज्ञान का क्षेत्र। तो फिर ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको ईजी से अवेलेबल हो जाए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।